हेलो दोस्तों, बाजू का डिज़ाइन बनाने के लिए बाजू कटिंग करके रखा हूँ। इसकी लंबाई साढ़े ग्यारह इंच है। बाजू फोल्ड करके मोहरी की चौड़ाई छः इंच है। डिज़ाइन को बनाने के लिए ये बकरम कटिंग करके रखा हूँ। बकरम की लंबाई साढ़े ग्यारह इंच है और इसकी चौड़ाई छः इंच है। बकरम को ऐसे फोल्ड करके यहाँ पर सवा इंच का निशान लगा लेंगे। यहाँ भी सवा इंच का निशान लगा लेंगे। निशान लगाने के बाद स्केल को रख के निशान को सीधा लगा लेंगे। डिज़ाइन बनाने के लिए ये कंगन लिया हूँ। कंगन को ऐसे बीच में रख के निशान लगाएंगे। दोस्तों, कंगन हो या बैंगल हो, आप किसी से भी निशान लगा सकते हैं। दोस्तों, वीडियो को स्किप नहीं करना, नहीं तो समझने में दिक्कत होगा। अब निशान मैं लगा दिया हूँ। यहाँ पर निशान लगाएंगे एक इंच का। यहाँ भी एक इंच का निशान लगा लेंगे। स्केल को रख के निशान को सीधा लगा लेंगे। निशान लगाने के बाद हम कटिंग करेंगे डिज़ाइन का। अब दूसरे साइड में डिज़ाइन का कटिंग कर लेंगे। दोस्तों, अगर आप लोगों को मेरा डिज़ाइन पसंद आए तो कमेंट में हमें ज़रूर बताएं और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। ऐसा डिज़ाइन मैं डेली अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड करता हूं। जिस शेप में डिज़ाइन का निशान लगा है, ठीक निशान पर आपको कटिंग कर लेना है। ये देखिए, एक साथ दोनों तरफ के डिज़ाइन का कटिंग कर लिया हूँ। फ्यूजिंग को कपड़े पर चिपका लेंगे। अब मैं कपड़े पर इस तरह से फ्यूजिंग को सटा लिया हूँ। कपड़े को फोल्ड करके बकरम के किनारे सिलाई चलाएंगे। जिस शेप में डिज़ाइन का कटिंग हुआ है उसी शेप में आपको सिलाई लगाना है। इसी तरह से डिज़ाइन पर सिलाई को लगा लेंगे। धागे को कट कर लेंगे। अब एक्स्ट्रा मार्जिन जो है उसे भी कट कर लेना है।
मार्जिन को कट कर लिया हूँ। अब यहाँ पर हम कट लगाएंगे। यहाँ देखिए, ऐसे कट कोने पर लगा लेंगे। कट लगाने के बाद अब इसे पलट लेंगे। इस तरह से डिज़ाइन को पलट लिया हूँ। दोस्तों, इसी तरह दूसरा डिज़ाइन भी पलट लेंगे। ये देखिए, मैं पलट के दोनों डिज़ाइन को रख लिया हूँ। अब डिज़ाइन बनाने के लिए दो कलर में कपड़ा काट के रखा हूँ। इसकी चौड़ाई दो इंच है और लंबाई पैंतीस इंच है। कपड़े को ऐसे रख कर सिलाई चला लेंगे। धागे को कट कर लेंगे। कपड़े को पलट कर अब इस पर सिलाई लगाएंगे। इस तरह से कपड़े को पलट कर किनारी पर सिलाई लगाएंगे। ये देखिए, यहाँ पर नीचे वाला कपड़ा जो है एक सूत दिखाई देना चाहिए। एक सूत नीचे वाले कपड़े को बाहर दिखाएंगे डिज़ाइन बनाने के लिए। धागे को कट कर लेंगे। डिज़ाइन बनाने के लिए साढ़े तीन इंच लंबा अब पट्टी की कटिंग कर लेंगे। यहाँ से मैं साढ़े तीन इंच लंबा काट लिया हूँ। दोस्तों, इसी तरह से ढेर सारी पट्टी का कटिंग कर लेंगे। ये देखिए, मैं दस पट्टी का ऐसे कटिंग कर लिया हूँ। डिज़ाइन को बनाने के लिए ये टुकड़ी को ऐसे फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद यहाँ पर ऐसे लगाएंगे। दोस्तों, इसी तरह दूसरा डिज़ाइन फोल्ड करेंगे। ऐसे फोल्ड करना है। इस तरह से फोल्ड करने के बाद डिज़ाइन को इस पर रख के लगा देंगे। धागे को कट कर लेंगे। अब एक्स्ट्रा मार्जिन को भी कट कर लेंगे। यहाँ भी मार्जिन को कट कर लेंगे। मार्जिन कट कर लिया हूँ। दोस्तों, इसी तरह दूसरा डिज़ाइन भी बना लिया हूँ। ये देखिए, अब ये कागज़ लिया हूँ। कागज़ की चौड़ाई है पौने चार इंच और इसकी लंबाई है साढ़े ग्यारह इंच। डिज़ाइन को कागज़ पर रख के सिलाई चला लेंगे।
धागे को कट कर लेंगे। अब दूसरा डिज़ाइन रख कर इस पर भी सिलाई चला लेंगे। धागे को कट करने के बाद एक्स्ट्रा जो कागज़ है उसे भी कट कर लेंगे। अब मैं डिज़ाइन को कागज़ पर लगा लिया हूँ। ये देखिए, डिज़ाइन बाजू के बराबर है इसकी लंबाई। बाजू के बीच से कट कर लेंगे। कट करने के बाद बाजू को फोल्ड करके ऐसे किनारी पर सिलाई चलाकर डिज़ाइन को बाजू में अटैच कर लेंगे। धागे को कट कर लेंगे। दोस्तों, इसी तरह से दूसरे साइड में भी बाजू को अटैच कर लेंगे। दूसरे साइड में भी मैं बाजू को डिज़ाइन में अटैच कर लिया हूँ। एक्स्ट्रा मार्जिन को ऐसे कट कर लेंगे। मोहरी को बनाने के लिए ये कपड़ा कटिंग करके रखा हूँ। इसकी चौड़ाई तीन इंच है और इसकी लंबाई मोहरी के बराबर काट लेना है। कपड़े को ऐसे रख कर एक बूट का मार्जिन लेकर सिलाई चला लेंगे। अब मोहरी में कपड़े को अटैच कर लिया हूँ। कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद किनारी पर सिलाई लगाएंगे। मोहरी की पट्टी को फोल्ड करते समय ध्यान दें, चौड़ा पतला नहीं होना चाहिए, एक बराबर फोल्डिंग होना चाहिए। मोहरी फोल्ड कर लिया हूँ, एक्स्ट्रा मार्जिन को कट कर लेंगे। दोस्तों, आप वीडियो में बने रहें, मैं इस पर बटन और मोती लगाऊंगा। ये शर्ट का बटन लिया हूँ, बटन को कपड़े में रख कर धागे से बांध देंगे। ये देखिए, ऐसे धागे को लपेट कर धागे को लॉक कर देंगे। एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। दोस्तों, ऐसे चार बटन और बना लेंगे। पांच बटन मैं ऐसे बना के रख लिया हूँ। ये देखिए, इस तरह से डिज़ाइन पर बटन को लगा देंगे। अब डिज़ाइन के नीचे से कागज़ को हटा लेंगे। कागज़ हटाने के बाद मैं इस पर मोती लगा दिया हूँ। ये देखिए, ऐसे मोती को लगा लेना है। ये आर्म होल पर जो मोती लगाया हूँ, आप बाजू को सूट में लगाने के बाद ये मोती लगाएं। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।